टेक्नो दोस्तों बहुत ही जल्दी अपने Tecno Pova का सक्सेसर tecno pova 2 को इंडियन मार्केट में लॉन्च कर सकता है और इस स्मार्टफोन के अंदर आपको काफ़ी अच्छे स्पेसिफिकेशन देखने को मिलेंगे। इसके अलावा प्राइस पॉइंट भी आपको काफ़ी किलर देखने को मिल सकती है। ये स्मार्टफोन ऑलरेडी Philippines में और भी अदर कंट्री में लॉन्च हो चुका है और इंडिया लॉन्च की बात करें तो ये स्मार्टफोन इंडिया के अंदर आपको जुलाई एंड में या फिर अगस्त के स्टार्टिंग में देखने को मिल सकता है और स्पेसिफिकेशन दोस्तों काफ़ी अच्छे इस स्मार्टफोन के अंदर आपको देखने को मिल जाएंगे। स्पेसिफिकेशन की बात करें तो फ़ोन के अंदर आपको 6.9 इंच की काफ़ी बड़ी डिस्प्ले देखने को मिलेगी और इतना ही नहीं दोस्तों, हाई रेजोल्यूशन वाली डिस्प्ले देखने को मिल जाएगी। फुल एच डी प्लस आपको रेजोल्यूशन देखने को मिल जाएगा, लेकिन फ़ोन के अंदर आपको कोई भी हायर रिफ्रेश रेट देखने को नहीं मिलेगा, ओनली आपको 60 हर्ट्ज़ का ही रिफ्रेश रेट देखने को मिलने वाला है। लेकिन जो डिस्प्ले क्वालिटी आपको काफ़ी अच्छी खासी देखने को मिल जाएगी। साथ ही दोस्तों फ़ोन के कैमरास की बात करें तो फ़ोन के बैक में आपको 48 मेगापिक्सल का quad-camera setup देखने को मिलेगा, जिसमें आपको 48 मेगापिक्सल का मेन कैमरा, इसके अलावा 2 मेगापिक्सल प्लस 2 मेगापिक्सल प्लस 2 मेगापिक्सल के बाकी और सेंसर्स देखने को मिल जाएंगे। इसके अलावा दोस्तों फ़ोन के फ्रंट में आपको 8 मेगापिक्सल का सेंटर पंच होल कैमरा देखने को मिलने वाला है, तो कैमरा क्वालिटी काफ़ी अच्छा है। फ़ोन के दोस्तों परफॉर्मेंस की बात करें तो इस स्मार्टफोन के अंदर आपको मिल जाएगा MediaTek का Helio G85 chipset. अब प्रीवियस जो Tecno Pova था उसके अंदर आपको Helio G80 देखने को मिलता था, उससे थोड़ा सा अपग्रेड चिपसेट इस बार आपको देखने को मिलेगा, जो डेली यूज़ में कोई भी इशू देखने को नहीं मिलेगा। हाई एंड गेम भी आप मीडियम सेटिंग में कर पाओगे, कोई भी इशू वाली बात नहीं है। साथ ही परफॉर्मेंस की बात करें तो डेली यूज़ में आपको काफ़ी कमाल की अच्छी खासी परफॉर्म करके दे सकता है। साथ ही दोस्तों फ़ोन की बैटरी की बात करें जो इस स्मार्टफोन का सबसे हाईलाइट फीचर है, फ़ोन के अंदर आपको 7000 मिली एम्पियर के काफ़ी बड़ी बैटरी देखने को मिलने वाली है और इसको चार्ज करने के लिए 18 वोल्ट का फास्ट चार्जर आपको आउट ऑफ द बॉक्स देखने को मिलेगा। अब दोस्तों बैटरी की बात करें, कम से कम आपके फ़ोन का जो बैकअप है 1.5 से 2 दिन का देगा, जो काफ़ी बड़ी बात हो जाती है। इसके अलावा थोड़ा बहुत आपको फास्ट चार्जिंग का भी सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। तो बैटरी डिपार्टमेंट में नो डाउट काफ़ी कमाल की बैटरी आपको इस बार देखने को मिल जाएगी। साथ ही दोस्तों फ़ोन के सेंसर्स की बात करें, सारे सेंसर्स आपको देखने को मिलेंगे। साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिल जाएगा। साथ ही दोस्तों फ़ोन आपको out of the box Android 11 पे देखने को मिलेगा। इसके अलावा फ़ोन में आपको 3.5 एम जैक देखने को मिल जाएगा, ट्रिपल कार्ड का स्लॉट भी देखने को मिल जाएगा। फ़ोन की दोस्तों प्राइस पॉइंट की बात करें तो ऐसा बताया जा रहा है इसका जो बेस वेरिएंट होगा four G B RAM sixty four G B storage, वो आपको इंडिया के अंदर 10,000 की प्राइस पॉइंट में देखने को मिल सकता है। इसके अलावा एक वेरिएंट और देखने को मिलेगा six G B RAM one twenty eight G B storage, जो आपको 12,000 की प्राइस पॉइंट में देखने को मिल सकता है। अब दोस्तों स्पेसिफिकेशन के हिसाब से प्राइस पॉइंट देखा जाए तो काफ़ी किलर ये स्मार्टफोन बन जाता है और इंडिया के अंदर भी आने वाले 1 से 1.5 महीने के अंदर ये लॉन्च होने वाला है। बाकी दोस्तों आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो आपकी क्या राय है Tecno Pova 2 स्मार्टफोन को लेके। तो आज की वीडियो में दोस्तों बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना।